Hello students, welcome to our YouTube channel Topdev education hub. आज हम 10th science में जो बायो का चैप्टर है, chapter number 8, how do organism reproduce, इसके बारे में करेंगे। फर्स्ट, सबसे पहले हम reproduction होता क्या है <clears throat> कि what is reproduction, what is a reproduction, तो ध्यान से समझेंगे सभी। Reproduction is the process by which living organism produce new organism similar to themselves. कि reproduction एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें जीव अपने जैसे ही दूसरे जीव प्रोड्यूस करते हैं, उत्पन्न करते हैं। अब reproduction का रोल क्या है? Reproduction plays an important role in the following ways. कि reproduction क्यों जरूरी है, क्यों महत्वपूर्ण है, ध्यान से समझेंगे। फर्स्ट है it retain a particular species of living organism. ये लिविंग ऑर्गेनिज्म की जो, <clears throat> जो स्पीसीज हैं उनमें उनकी कंटिन्यूटी को, उनकी संख्या को मेंटेन करता है। एक सेल या एक जीव मर गया तो उसकी जगह नया जीव आ जाएगा। नेक्स्ट हमारे पास है transmission of characters from one generation to next. एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में करेक्टर ट्रांसफर करने में हेल्प करता है ये। और थर्ड, वेरिएशंस आती हैं इसमें। Variations lead to the origin of new species. विभिन्नताएँ आती हैं, वेरिएशंस आती हैं जिनकी वजह से नई स्पीसीज का जन्म होता है। तो ये हमने किया कि reproduction क्या होता है और इसका क्या रोल है। नेक्स्ट, इसके बाद देखेंगे हमारे पास रहेगा there are two modes of reproduction. कि reproduction दो टाइप का रहेगा। There are two modes of a reproduction. कौन सा कौन सा? Asexual reproduction एंड सेकंड है सेक्सुअल reproduction. अब Asexual reproduction क्या होगा? तो इसमें क्या होगा कि इसमें एक सिंगल पेरेंट की जरूरत होगी। Mode of reproduction in which new individuals are formed from a single parent. इसको अच्छे से अंडरलाइन करें कि यहाँ पर जो नया जीव है वो एक सिंगल पेरेंट से ही बनता है। नो सेक्स इन्वॉल्व, यहाँ पे सेक्स इन्वॉल्व नहीं होते, मेल फीमेल की जरूरत यहाँ पे नहीं होती। New individuals are identical to parents. यहाँ पे नया जीव अपने पेरेंट के जैसा ही होता है और उसको हम क्लोन कहते हैं। न्यू इंडिविजुअल है, हर करेक्टर में अपने पेरेंट के जैसा होगा, उसको हम क्लोन कहेंगे। नेक्स्ट हमारे पास है it is a faster mode of reproduction. इसमें तेजी से ज़्यादा थोड़े समय में ही ज़्यादा जीव पैदा हो जाते हैं। अब किस प्रकार के ऑर्गेनिज्म में हमें Asexual reproduction देखने को मिलता है? It is seen in amoeba, hydra, flatworm, many plants like rose, tomato, onion. इन सब के अंदर हमें Asexual reproduction देखने को मिलता है। नेक्स्ट, इसके बाद हमारे पास रहेगा ये कुछ <clears throat> टाइप हैं, various types of sexual reproduction, और ऊपर कुछ ऑर्गेनिज्म दिखाए गए हैं कि किन किन के अंदर Asexual mode of reproduction होता है।
तो अलग अलग type, various types of asexual reproduction are, सबसे पहले फिजन, उसके बाद budding, regeneration, fragmentation, spore formation और वेजिटेटिव प्रोपेगेशन। जो Asexual reproduction के टाइप हैं इनमें हमारे पास रहेगा सबसे पहले fission, budding, regeneration, fragmentation, spore formation और वेजिटेटिव प्रोपेगेशन। अब इन सभी के बारे में वन बाय वन हम स्टडी करेंगे। नेक्स्ट देखें ध्यान से, सबसे पहले हम बात करते हैं फिजन की। फिजन क्या है? इसमें क्या रहेगा कि an organism split to form two और मोर न्यू इंडिविजुअल्स। इसमें एक जीव है वो दो या दो से ज़्यादा नए जीवों की फॉर्मेशन करता है। एक जीव टूट करके दो या दो से ज़्यादा नए जीव बना लेता है, इसको बोलते हैं फिजन। फिजन दो टाइप का रहेगा, binary fission और multiple fission. Binary fission में क्या होगा? बाइनरी, बाइनरी का मतलब टू, इसमें एक ऑर्गेनिज्म है वो दो ऑर्गेनिज्म में टूट जाता है। और multiple fission में क्या है, इसमें एक ऑर्गेनिज्म अनेक नए जीवों में टूट जाता है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं binary fission की। Two new individuals are form, इसमें दो नए जीव बनते हैं। न्यूक्लियस डिवाइड ओनली वंस, यहाँ पे न्यूक्लियस केवल एक बार डिवाइड होता है। यहाँ पे अमीबा की पिक्चर देख सकते हो कि अमीबा है, यहाँ पे न्यूक्लियस डिवाइड हो रहा है, उसके बाद ये साइटोप्लाज्म डिवाइड होगा और एक अमीबा से दो अमीबा की फॉर्मेशन हो जाती है। तो यहाँ पर यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म है, लाइक अमीबा है, पैरामीशियम है, यूग्लिना, बैक्टीरिया, इनके अंदर हमें जो binary fission है वो देखने को मिलता है। नेक्स्ट, <clears throat> इसके बाद हमारे पास रहेगा multiple fission. तो multiple fission क्या होगा ध्यान से देखें। Multiple fission, इसमें many new individuals are form, अनेक नए जीव बनते हैं। न्यूक्लियस डिवाइड्स रिपीटेडली, न्यूक्लियस इसमें बहुत बार डिवाइड होता है, उसमें न्यूक्लियस वन बार डिवाइड था। Take place during unfavourable condition, multiple division है अनफेवरेबल कंडीशंस में होता है। सिस्ट फॉर्मेशन टेक प्लेस, यहाँ पे एक टफ वाल बन जाती है, उसको सिस्ट बोलते हैं, सिस्ट फॉर्मेशन टेक प्लेस। तो यहाँ पर पैरामीशियम का एग्जाम्पल ये देख सकते हो, <clears throat> Plasmodium का। तो यहाँ पर अमीबा है, प्लाज्मोडियम है, बहुत सी एल्गी हैं जिनके अंदर multiple fission देखने को मिलता है। तो यहाँ पर ये प्लाज्मोडियम क्या है, अनेक सेल्स में डिवाइड हो जाता है और ये जब रप्चर होगा, टूटेगा, तो जितने भी ये हमें ग्रीन कलर के डॉट दिखाई दे रहे हैं उतने ही नए जीव वहां से बन जाएंगे। तो ये हमारे पास है multiple fission. नेक्स्ट हमारे पास रहेगा budding. ये फर्स्ट किया हमने इससे पहले फिजन दो टाइप का था, binary fission and multiple fission. अब करेंगे हम budding. Budding क्या होता है ध्यान से देखें।
इसमें new individual is formed as a result as an outgrowth of parent, कि पेरेंट बॉडी पर ही एक आउटग्रोथ, एक उभार बनता है, उसी से नया जीव बनता है। इसमें daughter separate away and parent continue to exist, जो डॉटर सेल है वो अलग हो जाती है और पेरेंट्स अपने कंटिन्यू करता है लाइफ। तो यहाँ पे देखें, यहाँ पर यीस्ट के अंदर दिखा रखा है ये, तो यीस्ट के शरीर पर यहाँ पर एक ये बड बन गया है, ये बड, इसको बड बोलेंगे। टाइम के अनुसार ये बड अलग होकर नए जीव की फॉर्मेशन कर लेगा, इस प्रोसेस को Budding बोलते हैं। इसी प्रकार हाइड्रा के अंदर है, हाइड्रा के बॉडी पर ये एक ग्रोथ शुरू होती है, इसको बड बोलेंगे। ये बड का साइज इंक्रीज होता जाएगा और टाइम के अनुसार ये बड है ये यहाँ से डिटैच होकर के नए जीव की फॉर्मेशन कर लेगी। इस प्रोसेस को हम बोलते हैं Budding. हाइड्रा, यीस्ट, इनके अंदर ये हमें देखने को मिलता है। अब यहाँ पर जो हमने किया है फिजन और Budding, ये हमें अच्छे से रिवाइज करना है। अब जो बच्चे नए हैं हमारे चैनल पर, वो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट <clears throat> जरूर करें, चैनल के शेयर भी करें, वीडियो को अपने दोस्तों को बताएं। और इस चैनल पर आपको आठवीं से लेकर बारहवीं तक साइंस के सभी वीडियो देखने को मिलेंगे। Thank you. <clears throat>